भास्कर एसआर से संपर्क करने की कोशिश कर रहा है। कमलकांत की रिसीवर पर पकड़ सख्त हो गई। उसका ऐसा सोचने की कोई वजह तो होगी। <laughs> वजह भी बड़ी अजीब सी है। वो कहता है, भास्कर ने पिछले दिनों विभिन्न रंगों के सात सफारी सूट सिलाए हैं। उन सूटों के रंग एसआर के फेवरेट रंग हैं। उस आदमी को इस बात की जानकारी कैसे हुई? कमलकांत ने उत्तेजित स्वर में पूछा। भास्कर ने कोई दस दिन पहले उससे वो सूट बर्मन एंड बर्मन की दुकान से मंगाए थे और अब वो सारे सूट गायब हैं और भास्कर भी। तुम्हारा कांटेक्ट यानी कि वो आदमी है कौन? किसी ज़माने में वो एसआर का नौकर था, आजकल तो भास्कर की सेवा में है। बहुत बहुत धन्यवाद यशवंत, तकलीफ़ देने के लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। और उसने फ़ोन रख दिया। कमलकांत फ़ौरन पलंग से उठ गया। शक की कोई गुंजाइश बाकी नहीं रही। शमशेर राणा यकीनन वापस आ रहा था। कमलकांत ने पलंग से उठकर तौलिया अपने जिस्म पर लपेटा और लाइट ऑन कर दी। मेरे कपड़े कहाँ हैं रोज़ी? मैंने उन्हें धोकर बाथरूम में लटका दिया है और तुम्हारी चीज़ें ड्रेसिंग टेबल पर रखी हैं। तुम जाना चाहते हो? हाँ, मैंने एक जोड़ा मर्दाने कपड़े तुम्हारे लिए निकाल रखे हैं। वो तुम्हें फिट तो नहीं आएंगे, लेकिन हाँ काम चल सकता है। तुम्हारे पास मर्दाने कपड़े कहाँ से आए? अरे कुछ दिनों तक ज़ोरू के एक गुलाम से दोस्ती रही थी, वो ही छोड़ गया था। कमलकांत ने उसकी दी हुई सफ़ेद कमीज और नीली जीन्स पहन ली। दोनों ही चीज़ें उसके जिस्म पर तंग और लंबाई में कुछ छोटी थीं, लेकिन काम चलाया जा सकता था। जेबों में अपनी चीज़ें ठूसते हुए कमलकांत ने देखा, कमीज़ की जेब पर नीले धागे से बड़ी खूबसूरती के साथ अंग्रेजी के दो अक्षर जी और एम इस ढंग से कड़े हुए थे कि छोटा सा फूल नज़र आते थे। तुम कोई ख़तरनाक कदम उठाना चाहते हो? रोज़ी ने पूछा। पता नहीं। तुम्हें अच्छी तरह पता है। तुम इस बखेड़े से अलग क्यों नहीं हो जाते? मैं इसमें बुरी तरह से फंस चुका हूँ और अपनी मर्जी से अलग नहीं हो सकता। क्या क्या तुम गोवा से बाहर नहीं जा सकते? कोई फ़ायदा नहीं होगा रोज़ी। Teen Khoon के इस बखेड़े में मैं सस्पेक्ट नंबर वन हूँ। यहाँ से भाग जाने का सीधा सा मतलब होगा कि वो तीनों हत्याएं मैंने ही की थी। पुलिस मुझे फरार मुजरिम घोषित कर देगी और मैं लगातार भागता रहूँगा और फिर एक ना एक दिन तो पकड़ा ज़रूर जाऊँगा ही। नहीं, मेरी इस समस्या का हल यहाँ से भाग जाना नहीं, बल्कि यहाँ रहकर खुद को बेगुनाह साबित करना है। मैं जानती थी तुम यही कहोगे, रोज़ी ने कहा और वो ड्रेसिंग टेबल के पास आई। ड्रॉर खोलकर बत्तीस बोर के पिस्तौल निकालकर उसने पुनः वो कमलकांत के पास आकर बोली, इसे रख लो। कमलकांत ने पिस्तौल चेक करके अपनी जेब में रख ली। इस वक्त ऐसी ही किसी चीज़ की ज़रूरत थी उसे। उसने प्रशंसापूर्वक रोज़ी की ओर देखा। तुम्हारे पास पिस्तौल कहाँ से आ गई? मेरी अपनी है, मैंने खरीदी थी। आखिरकार मैं शहर के सबसे बढ़िया रेस्टोरेंट की मालकिन जो हूँ। You are great Rosie.
ऐसा कहते हुए वो दरवाजे की ओर बढ़ गया। अपना ख्याल रखना कमल। फिक्र मत करो रोज़ी, मैं सही सलामत वापस लौटूंगा। सुनो। कमलकांत पलट गया। रोज़ी बाहें फैलाकर उसकी ओर बढ़ी। कमलकांत ने उसे बाहों में भींच कर उसके होठों पर चुम्बन जड़ दिया। फिर स्वयं से अलग करता हुआ बोला, अच्छा मैं चलता हूँ रोज़ी, तुम वापस आओगे ना? ज़रूर। कमलकांत प्रवेश द्वार खोलकर बाहर निकला। दरवाजे में खड़ी रोज़ी की ओर हाथ हिलाया और पलट कर सतर्कतापूर्वक चल दिया। कमलकांत निर्विघ्न गोमेश के बंगले पर जा पहुंचा। वो प्रवेश द्वार के सामने खड़ा देखता रहा। अंदर कहीं से रोशनी या किसी किस्म की हलचल का आभास उसे नहीं मिला। गोमेश और मारिया सो गए लगते थे। कमलकांत आगे बढ़ा। प्रवेश द्वार को धकेलने की कोशिश की। आशा के अनुरूप वो लॉक्ड था। उसने बंगले का चक्कर लगाकर अंदर घुसने की राह ढूंढने का निश्चय किया। वो दीवार के साय में रहकर बंगा बंगले की परिक्रमा करने लगा। अंत में बाईं तरफ की एक खिड़की पर अस्पष्ट सी रोशनी दिखाई दी। कमलकांत उसी के पास पहुंच कर रुक गया। खिड़की बंद थी और उस पर एक नीला पर्दा झूल रहा था। वो जानता था अंदर अगर कोई व्यक्ति हुआ तो भी अंधेरे में खड़ा होने की वजह से उसे नहीं देख सकेगा। कमलकांत ने कांच के पल्ले से आंखें सटा दी। अंदर का दृश्य उसे साफ तो नज़र नहीं आ सका, लेकिन ड्राइंग रूम के अनुरूप सजे इस कमरे में सोफ़ा चेयर में धसे गोमेश को पहचानने में उसे कोई दिक्कत नहीं हुई। कमलकांत ने तनिक पीछे हटकर खिड़की के पल्लों पर खोजपूर्ण निगाहें दौड़ाई। दाईं और उसे एक स्थान पर अपेक्षाकृत ज़्यादा रोशनी नजर आती प्रतीत हुई। करीब दो इंच व्यास की गोलाई में उस स्थान पर पर्दे का कपड़ा गहरी रगड़ खा जाने के कारण बहुत ज़्यादा घिसा सा नजर आ रहा था। कमलकांत ने उसी जगह पर आंखें सटा दी। अंदर का दृश्य पहले के मुकाबले काफ़ी साफ दिखाई देने लगा। उसने देखा गोमेश जल्दी जल्दी बड़े नर्वस भाव से सिगरेट फूक रहा था। गोमेश! सहसा बंगले के किसी दूसरे कमरे से उभरा मारिया का स्वर कमलकांत को सुनाई दिया और उसने गोमेश को सहम गया नोट किया। फिर उसने गोमेश को इस ढंग से सिगरेट को चलते देखा मानो वो पैंतालीस वर्षीय वकील ना होकर एक ऐसा स्कूली लड़का था जिसे एकाएक अपने सिगरेट पीने की चोरी पकड़े जाने का खतरा नजर आ गया था। वो सिगरेट कुचलने के बाद यूं जल्दी जल्दी हाथ हिलाने लगा था मानो इस तरह धुएं को कमरे से बाहर निकालना चाहता था। तभी बगल वाला दरवाज़ा खोलकर मारिया उसके सामने आ खड़ी हुई। तुम सिगरेट पी रहे थे? हाँ। गोमेश की आवाज़ यूं उसके गले से निकली मानो वो अदालत में जज के सामने अपना जुर्म कबूल कर रहा था। अपना जुर्म कबूल कर रहा था। ये जानते हुए भी कि मुझे तुम्हारा घर के अंदर सिगरेट पीना कतई पसंद नहीं है। मैंने कितनी बार कहा है सिगरेट पीना हो तो घर से बाहर चले जाया करो।
हाँ। कमलकांत को उनकी सिर्फ आवाज़ें ही सुनाई दे रही थीं। उनके चेहरों पर व्याप्त भावों को वो देख तो नहीं पा रहा था, लेकिन उनकी खसलत से वाकिफ़ होने की वजह से उनके भावों का अंदाज़ा बखूबी लगा सकता था। मैं पूछती हूँ, तुम यहाँ बैठे ही क्यों हो? चलकर सोते क्यों नहीं? देखते नहीं सवा ग्यारह बज रहे हैं। मुझे नींद नहीं आ रही। बिस्तर पर लेटोगे तो नींद आएगी ना? जब नींद ही नहीं आ रही तो बिस्तर पर पड़ने का क्या फ़ायदा है? मैं कहती हूँ चलकर बिस्तर पर लेटो। नहीं मारिया, तुम चलो, मैं थोड़ी देर बाद आऊँगा। क्यों, आखिर तुम्हें दिक्कत क्या है? पिछले करीब दस दिनों से तुम गुमसुम और सहमे सहमे से हो। म, मुझे कोई दिक्कत नहीं। उसके लहजे से जाहिर था कि वो झूठ बोल रहा था। मुझसे उड़ने की कोशिश मत करो, मैं देख रही हूँ तो तुम्हारी ये हालत तब से है जब से वो कुतिया वापस लौटी है। तुम्हें वहम हुआ है मारिया। मारिया को कभी वहम नहीं होता गोमेश। नहीं मारिया, कान खोलकर सुन लो, तुमको वहम हुआ है। अगर तुम उससे मिलते रहे तो। ओ नहीं मारिया, गोमेश ने जल्दी जल्दी कहा। फिर अचानक वो झुंझलाता सा बोला, मेरा सर मत खाओ, जाकर चुपचाप सो जाओ। मारिया ने स्टीम इंजन की भांति सांस छोड़ी। तुम्हारी ये मजाल, मुझसे इस ढंग से बात करोगे? जाओ। गोमेश इस तरह चीखा मानो उसे किसी किस्म का दौरा पड़ने वाला है। मैं बाहर घूमने जा रहा हूँ। और एकदम खड़ा होकर पांव पटकता हुआ कमरे से बाहर निकल गया। कमलकांत फौरन खिड़की से हटा व दबे पांव प्रवेश द्वार की ओर दौड़ा। जब वो प्रवेश द्वार पर पहुंचा, भीतर से सिटकनी गिरने और आगल खिसकाई जाने की आवाज़ सुनाई दी। मैं कहती हूँ रुक जाओ, वापस आओ गोमेश, तुमने मेरा जीना हराम कर दिया है। कमलकांत ने उसके वापस जाते कदमों की आहट सुनी। चंद क्षणोपरांत मियाँ बीवी की जोरदार बहस की धीमी धीमी आवाज़ें पुनः सुनाई देने लगी। कमलकांत ने धीरे से दरवाजे का पल्ला पीछे ठेला और भीतर आकर दोबारा दरवाज़ा बंद करके सिटकनी चढ़ा दी। वो गलियारे से गुजरकर उसी कमरे के खुले दरवाजे में जा खड़ा हुआ जहां पत्नी पति एक दूसरे से उलझने में व्यस्त थे। उनका ध्यान उसकी ओर नहीं जा सका। अब गोमेश सर झुकाए धीरे धीरे कुछ बड़बड़ा रहा था। उसने अपनी दबंग पत्नी पर ताव खाने की हिमाकत की थी। मारिया ने उसकी हालत देखकर चटकारा सा लिया, फिर दरवाजे की तरफ पीछे हटने लगी और सीधी कमलकांत से जा टकराई। उसने चीखने के लिए मुंह खोला ही था कि कमलकांत ने उसके मुंह पर मजबूती से हाथ रख दिया। वो मारिया को ठेलते हुए वापस कमरे में लाया और बड़ी बेरहमी से उसे सोफे पर धकेल दिया। चुपचाप बैठी रहना, कमलकांत ने पिस्तौल निकालते हुए आदेश दिया, वरना तुम्हें शूट करने में मुझे ज़रा भी अफसोस नहीं होगा।
मारिया निढाल सी सोफे में पसर गई। उसका मोटा चेहरा कागज़ की तरह सफ़ेद पड़ गया था। साँसें अव्यवस्थित थीं और आंखें कमलकांत की पिस्तौल पर टिकी थीं। डिसूजा कहाँ है? आ, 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 अपने क्वार्टर में। कमलकांत ने अलग खड़े गोमेश को घूरा। सच कह रही है ये? गोमेश ने अपने सूखे होठों पर जबान फिराई। उसके सफ़ेद पड़ गए चेहरे पर साफ साफ पढ़ा जा सकता था कि झूठ बोलने की हिम्मत उसमें नहीं थी। हाँ, मारिया की मारिया की बगल में बैठो, कमलकांत ने कहा। और जब गोमेश बैठ गया तो वो उसके सामने खड़ा होकर बोला, मैं तुमसे चंद सवालों के सही और सीधे जवाब चाहता हूँ। तुम्हारी खैरियत इसी में है कि चालाक बनने की कोशिश ना करना। तुम जो जो भी पूछोगे मैं सही से जवाब दूंगा। ठीक है, शमशेर राणा से ही शुरू हो जाओ। शमशेर राणा? उसके बारे में मैं कुछ नहीं। झूठ मत बोलो, तुम उसके लिए काम करते थे। मैंने कभी। कमलकांत ने लगातार दो थप्पड़ उसके मुंह पर जमाए। मैं कसम खाता हूँ, मैंने कभी उसके लिए काम नहीं किया। कमलकांत ने उस पर पिस्तौल तान कर धमकी दी तो वो सिसक वो सिसकता हुआ बोला, मैंने सही मायनों में सचमुच कभी उसके लिए काम नहीं किया। मतलब मेरा मतलब है मैंने कभी उसके गिरोह के लिए कोई केस नहीं लड़ा। उसे वक्ती ज़रूरत के लिए किसी स्थानीय वकील की तलाश थी। पाँच सौ रुपया माहवार पर उसने मुझे अंगेज कर लिया था, लेकिन मेरी ज़रूरत उसे कभी नहीं पड़ी। दरअसल मैंने उन दिनों नई नई प्रैक्टिस शुरू की थी। मैं तुम्हारी सफाई नहीं, शमशेर राणा के बारे में सुनना चाहता हूँ। उस लिस्ट के बारे में बताओ। उस लिस्ट में कोई ख़ास बात नहीं है। झूठ मत बोलो। करीब बीस साल पुरानी उस लिस्ट की तुम्हें पहले तो कभी फिक्र नहीं हुई, फिर अब अचानक उसमें इतनी दिलचस्पी क्यों होने लगी? मैंने बताया तो है कि। कमलकांत ने उसकी कलाई पकड़कर जोर से उमेटी, शमशेर राणा वापस आ रहा है। आ रहा है ना? मैं नहीं जानता। तुम अच्छी तरह जानते हो, वो वापस आ रहा है। कमलकांत उसकी कलाई पर दबाव बढ़ाता हुआ बोला, इसलिए डर के मारे तुम्हारी जान निकल रही है कि उस लिस्ट के जरिए उसके साथ तुम्हारा संबंध ना जोड़ दिया जाए। नहीं नहीं, मेरा नाम नहीं है उस लिस्ट में। कमलकांत को वो सच बोलता नजर आया। उस जैसे घटिया वकील और चूहे जैसे दिल वाले डरपोक आदमी के लिए शमशेर राणा की ऑर्गेनाइजेशन में कोई जगह हो भी नहीं सकती थी। मैं मान लेता हूँ कि तुम जैसे चूहे के लिए शमशेर राणा की ऑर्गेनाइजेशन में कोई जगह नहीं रही होगी, तो फिर तुम्हारे हाथ वो लिस्ट कैसे लगी? कमलकांत उसकी कलाई छोड़ चुका था। गोमेश ने दोनों हाथों में अपना चेहरा छुपा लिया। मैं वो मुझे बास्को से मिली थी। कमलकांत बुरी तरह चौंका। बास्को से?
हाँ, कुछ साल पहले वो अपनी टैक्सी में शराब ले जाते हुए रंगों हा, रंगे हाथों पकड़ा गया था। वो रोने गिड़गिड़ाने लगा तो मैंने उसका केस ले लिया और उसे बरी करा दिया। लेकिन तब मुझे पता चला कि मेरी फ़ीस के नाम पर देने के लिए उसके पास कुछ नहीं था। हालांकि ये बात मुझे शुरू में समझ जानी चाहिए थी। उसने पैसा देने के बजाय तब मुझे वो लिस्ट दी थी और कहा था वो लिस्ट बहुत मूल्यवान साबित हो सकती थी। ये बात मेरी समझ में तो नहीं आई, मगर मैंने ये सोचकर लिस्ट ले ली कि बिल्कुल कुछ ना मिलने से तो वही बेहतर थी। कमलकांत ने हिकारत भरी निगाहों से उसे घूरा। गोमेश अच्छी तरह जानता था कि लिस्ट को मूल्यवान बनाने के लिए और उसे बताने के लिए बास्को का असली मकसद क्या था, लेकिन इस डरपोक चूहे में किसी को ब्लैकमेल करने का हौसला नहीं था। बास्को को वो लिस्ट कहाँ से मिली? ये ना तो मैंने उससे कभी पूछा और ना ही मुझे उसने बतलाया। कमलकांत उसे घूरता हुआ खामोशी से कुछ देर सोचता रहा। तुम इस काबिल ज़रा भी नहीं हो कि शमशेर राणा के आदमी तुम्हें अपनी किसी योजना में शामिल कर सकें। फिर तुम्हें कैसे पता चला कि शमशेर राणा वापस आ रहा है? मुझे कहीं से पता नहीं चला, मैंने तो सिर्फ अनुमान लगाया था। रहमान बेग उर्फ अमरजीत को मैं पुराने वक्तों से जानता था। वो पहले भी कई बार शमशेर राणा के कामों से यहाँ आया था। उस रात में शहर में आता था और सुबह चला जाता था। पिछले हफ्ते जब मैंने उसे यहाँ देखा तो मैं पहचान गया और सोचा उसके आने की ज़रूर कोई तगड़ी वजह होनी चाहिए, क्योंकि उस जैसे आदमी इत्तफाकन या सैर सपाटे के लिए कहीं नहीं जाया करते। ये बात काफ़ी हद तक तर्कसंगत थी। कमलकांत को उस पर यकीन ना करने की कोई वजह दिखाई नहीं दी। तुम्हारा फ़ोन कहाँ है? गोमेश ने कांपते हाथों से कोने में रखे टेलीफोन की ओर इशारा कर दिया। कमलकांत उन दोनों को पिस्तौल से कवर के पीछे हटकर कोने में पहुंचा। उन पर निगाहें जमाए उसने रिसीवर उठाकर बाएं हाथ से ही जोसेफ की बार का नंबर डायल किया। हेलो। जोसेफ की आवाज़ सुनते ही वो बोला, क्या हो रहा है? मेरी आवाज़ पहचान गए? अभी तो तुम ज़िंदा हो, कब्र से भी बोलोगे ना तब भी पहचान लूँगा। अगर मेरे पास आना चाहते हो तो आ जाओ, आखिरी ग्राहक जा चुका है, मैं बार बंद करा रहा हूँ। जब तक तुम आओगे नौकरों की भी छुट्टी कर दूँगा। फिर भी एहतियातन तुम किचन के रास्ते से ही आना। ठीक है। कमलकांत ने रिसीवर रख दिया। फिर टेलीफोन उपकरण से दीवार तक गई तार को ज़ोर से झटक कर खींचा। ब्रैकेट दीवार से उखड़ गया और तारें टूटकर अलग हो गईं। अब मारिया कम से कम उसके बाहर निकलते ही अपने भाई से संबंध स्थापित नहीं कर सकती थी। अब तुम दोनों फिर से अपनी जंग शुरू कर सकते हो, कमलकांत ने कहा और कमरे से बाहर निकल गया। प्रवेश द्वार खोलकर बाहर निकलते वक्त उसने मरिया को अपने पति से बिफरी आवाज़ में कहते सुना, तुम डरपोक हो, तुमने उसका मुकाबला क्यों नहीं किया? कमलकांत गोमेश का जवाब सुनने के लिए नहीं रुका। वो मुस्कुराया और सावधानी से चलता हुआ टूरिस्ट कैंपिंग पार्क की ओर बढ़ गया।
आशा के विपरीत अमरजीत की वैन पार्क में ही मौजूद थी। कमलकांत को थोड़ा ताज्जुब हुआ। अमरजीत की हत्या के बाद पुलिस को उसे अपनी सुपुर्दगी में लेकर पुलिस स्टेशन ले जाकर सील कर देना चाहिए था। वैन की वहाँ पर मौजूदगी इस बात का सबूत था कि इंस्पेक्टर डिसूजा का शायद इस तरफ ध्यान ही नहीं गया था, या उसने ऐसा करना ज़रूरी नहीं समझा था। फिर डिसूजा ने किसी खास मकसद से वैन को वहाँ रहने देना बेहतर समझा था। अगर अंतिम बात सही थी तो वैन की निगरानी की जा, की जा रही होनी चाहिए थी। कमलकांत भली भांति आश्वस्त होने के बाद कि वहाँ मौजूद अन्य टूरिस्ट अपने टेंट या वाहन में गहरी नींद में सोए पड़े थे और वैन की निगरानी नहीं की जा रही थी, पार्क में चोरों की तरह दाखिल हुआ। वैन तक पहुँचने और उसका ताला खोलकर अंदर प्रवेश करने में उसे कोई कठिनाई नहीं हुई। उसने फटाफट तलाशी ले डाली। नए कपड़ों वाला सूटकेस और जूतों के डब्बे वाला बैग अब वहाँ नहीं थे। अमरजीत के सूटकेस में रखी बाकी चीज़ें तो यथावत मौजूद थीं, लेकिन प्लास्टिक की काली जिल चढ़ी डायरी अब उसमें नहीं थी। कपड़ों और जूतों के वहाँ ना मिलने का मतलब था या तो अमरजीत ने कल रात ही उन्हें मेजर पिंटो के निवास स्थान पर पहुँचा दिया था, या फिर उसकी हत्या के बाद किसी वक्त यहाँ आकर भास्कर उन्हें ले गया था। और इसका सीधा सा मतलब था या तो शमशेर राणा मेजर पिंटो के निवास स्थान पर पहुँच चुका था या फिर जल्दी ही पहुँचने वाला था। ये तो निश्चित रूप से सही था कि उसने मेजर पिंटो के निवास स्थान पर ज़्यादा देर नहीं रुकना था। पहला सुरक्षित अवसर पाते ही वो वहाँ से बम्बई के लिए रवाना हो जाएगा। कमलकांत ने अपनी रीढ़ की हड्डी में सर्द सी लहर गुजरती महसूस की। अगर शमशेर राणा चला गया तो Teen Khoon की मिस्ट्री कभी नहीं खुल सकेगी और वो खुद पर लगे तीन तीन हत्याओं के इल्ज़ाम को कभी गलत साबित नहीं कर सकेगा। उसने सोचा कि जाकर विमल वर्मा को इस बारे में सब कुछ बता दे, लेकिन फिर फ़ौरन ही उसने ये विचार दिमाग से निकाल दिया। विमल वर्मा पहले ही उससे ज़्यादा इतना ज़्यादा गुस्से में था कि उसकी बात सुनने के बजाय वो सीधा उसे हवालात में ठुसवा देगा। वो इसका सीधा यही मतलब निकालेगा कि कमलकांत इस तरह खुद को हत्याओं के इल्ज़ाम से बचाने की कोशिश कर रहा है। लेकिन अगर वो इस बात का ठोस सबूत पेश कर सके कि शमशेर राणा मेजर पिंटो के निवास स्थान पर पहुंचने वाला था या पहुंच चुका था, तब विमल वर्मा को उस पर यकीन करना ही पड़ेगा। उसे शमशेर राणा की वापसी का इन हत्याओं से रिश्ता भी ज़रूर समझ में आ जाएगा। कमलकांत जानता था ऐसा कोई सबूत लाने के लिए उसे मेजर पिंटो के निवास स्थान पर जाना पड़ेगा और अपने अकेले के दम पर वहां जाकर जंग छेड़ने का उसका कतई कोई इरादा नहीं था। इसके लिए वर्मा की मदद निहायत ज़रूरी थी, लेकिन मौजूदा हालत में पहले शमशेर राणा के बारे में पता लगाना उससे भी ज़्यादा ज़रूरी काम था।
कमलकांत वैन से निकला। उसने दरवाज़ा पुनः लॉक किया और सतर्कतापूर्वक पार्क से बाहर आ गया। साय में रहकर जोसेफ की बार की ओर जाता हुआ वो सोच रहा था कि गोमेश के घर से जोसेफ को फ़ोन करके उसने बड़ी भारी अक्लमंदी का काम किया था। मेजर पिंटो के निवास स्थान तक पहुंचने में वही उसकी मदद कर सकता था। जोसेफ के पास छोटे साइज़ वाला एक ट्रक था। बार तक पहुंचने में उसे पुलिस की गश्ती टुकड़ों से बचने के लिए एक बंगले की हैज में छुप जाना पड़ा था, लेकिन अंत में वो सकुशल बार की किचन में पहुंच ही गया। कैश बॉक्स खटखटाने के जवाब में जोसेफ फ़ौरन उसके पास आया, फिर वो दोनों ऑफिस में चले गए। बड़ी देर लगा दी यार तुमने, मुझे तो फिक्र होने लगी थी। जोसेफ, कमलकांत उसकी बात को नज़रअंदाज करता हुआ बोला, मैं चौथे टापू जाना चाहता हूँ। मेरे पास इसलिए आए हो? हाँ। तुम पागल तो नहीं हो गए हो? खामा खा जान झोंकने जा रहे हो? तुम्हें हरगिज़ वहाँ नहीं जाना चाहिए। तुम मुझे वहाँ पहुँचाओगे या नहीं? नहीं। ओके। कमलकांत दरवाजे की ओर बढ़ा। तुम सचमुच वहाँ जा रहे हो? कमलकांत ने सहमति सूचक सर हिला दिया। ठहरो, लगता है अपने साथ तुम मुझे भी मरवाओगे। कमलकांत दरवाजे पर पहुंच चुका था। नहीं, तुम आराम से जाकर सो। अब मुंह से कुछ फूटोगे भी मेरे बाप, आखिर मुझसे कराना क्या चाहते हो? कमलकांत वापस लौटा। धन्यवाद जोसेफ, मैं जानता था कि दोस्ती की खातिर तुम इनकार नहीं करोगे। अच्छा अच्छा, मस्का मत मारो, सीधी तरह बताओ मुझे क्या करना है। बार को बंद करके अपना ट्रक निकालो और मुझे चौथे टापू पहुंचा दो। मैं ट्रक के पिछले हिस्से में मौजूद रहूँगा। चौथे टापू में पहुंचकर भी तुमने ट्रक नहीं रोकना है। बस रफ्तार कम करके मुझे सिग्नल दे देना, मैं नीचे उतर जाऊंगा। मैं ट्रक भी रोकूंगा और ख़ुद भी वहीं रुकूंगा। जोसेफ दृढ़ स्वर में बोला। तुम क्या सोचते हो मैं तुम्हें वहाँ अकेला छोड़कर चला आऊँगा? नहीं, जोसेफ जिसका साथ देता है आखिर तक देता है। नहीं जोसेफ, अगर तुम मेरा साथ देना चाहते हो तो मेरे ढंग से ही दोगे, वरना मैं अकेला चला जाऊंगा। तुम्हारा सर फिर गया है क्या? अगर मरना ही चाहते हो तो मरो। जोसेफ बोला। बुजुर्गों ने ठीक ही कहा है, बेवकूफ़ की दोस्ती जी का जंजाल होती है। उफ, ठीक है, पाँच मिनट बाद किचन से बाहर आ जाना। और बड़े विचारपूर्ण ढंग से उसे घूर कर ऑफिस से निकल गया। कमलकांत किचन में आकर इंतज़ार करने लगा। ट्रक के इंजन की आवाज़ सुनाई देते ही वो बाहर निकला। सावधानीवश दाएं बाएं निगाहें दौड़ाई, फिर जल्दी से ट्रक में चढ़ा और वहाँ पड़े लंबे चौड़े तिरपाल में छिपकर लेट गया। ट्रक के अगले हिस्से में मौजूद जोसेफ पार्टीशन में बने झरोके से उसे देख रहा था। उसने गियर बदला और ट्रक आगे बढ़ा दिया। बार बार लगते झटकों की वजह से कमलकांत का जिस्म ट्रक के फर्श से टकरा रहा था। उसे लगा कि चौथे टापू पर पहुंचने तक उसकी तमाम चूलें हिल जाएंगी। बहुत ज़्यादा असुविधा महसूस होने के बावजूद वो चुपचाप पड़ा रहा। उसने अपनी पोजीशन बदलने तक की भी कोशिश नहीं की।
अंत में ट्रक की रफ्तार धीमी होनी शुरू हुई। कमलकांत ने तिरपाल उतार कर अलग फेंक दिया। फिर जो ही जोसेफ ने पार्टीशन ठकठका कर सिग्नल दिया, वो उठा और नीचे कूदकर जूडो फॉल के तरीके से सड़क के सिरे पर जा गिरा। ट्रक सीधा गुजरता चला गया। कमलकांत उठकर खड़ा हुआ और पेड़ों तथा झाड़ियों के बीच से गुजरता हुआ सतर्कतापूर्वक तेजी से मेजर पिंटो के निवास स्थान की ओर चल दिया। वो इमारत की साइड में पहुंचकर रुका। उस तरफ से अंदर कहीं रोशनी या हलचल का आभास उसे नहीं मिला। वो लंबा चक्कर काट कर इमारत के सामने वाले भाग के सम्मुख पहुंचा। नीचे के कमरे की खिड़की से उसे रोशनी की चौड़ी लकीर बाहर झांकती दिखाई दी। कमलकांत दबे पांव खिड़की के पास पहुंचा। खिड़की बंद थी, लेकिन उस पर लटका पुराना सूती पर्दा शायद धुलता रहने की वजह से सुकड़ कर इतना छोटा हो गया था कि खिड़की की चौखट तक पूरा नहीं पहुंच पा रहा था। फलस्वरूप चौखट और निचले हिस्से के बीच से चौड़ी पट्टी के रूप में अंदर की रोशनी बाहर आ रही थी। कमलकांत ने आगे झुककर अंदर झांका। कमरे में गोल मेज़ के पास खिड़की की तरफ पीठ किए एक आदमी बैठा था। अनुमान था वो भास्कर राव प्रतीत हुआ। वो अकेला बैठा सोच विचार में गुमसा नजर आ रहा था। कमलकांत को वहाँ खड़ा रहना खतरनाक लगा। भास्कर राव ने अगर किसी वजह से पलट कर देख लिया तो उस पर निगाह ज़रूर पड़ जाएगी, जबकि वो अपनी उपस्थिति को पूर्णतया गोपनीय बनाए रखना चाहता था। वो किसी जगह छुपने के लिए जहाँ से इमारत की निगरानी की जा सके पीछे हटने ही वाला था कि कमरे का दरवाज़ा खुला और साथ ही किसी के कदमों की आहट सुनाई दी। फौरन खिड़की के नीचे वो झुक गया। वो क्या कर रहा है? अंदर से आती भास्कर राव की आवाज़ उसने साफ पहचानी। सो रहा है, अपरिचित स्वर में कहा गया। इस वक्त सोने की क्या तुक है, जब वो जागेगा तो उसी से पूछ लेना। तुम कब से उसके साथ हो यासीन? भास्कर राव ने पूछा। पिछली रात कराची में हम दोनों को साथ साथ पनडुब्बी में सवार कराया गया था, यासीन नाम के से संबोधित किया गया आदमी बोला। इन चौबीस घंटों में तुमने उसे कैसे पाया? वैसे ही जैसे पहले था, लेकिन अब वक्त बहुत बदल चुका है। क्या मतलब? आजकल हथियारों से नहीं, दिमाग से काम लिया जाता है। और शमशेर राणा के पास दिमाग नहीं है? यासीन के स्वर में व्यंग का पुट था। तुम विदेशी सरकार को बेवकूफ़ समझते हो, जिसने बड़ी पैमाने पर सबोटेज कराने के लिए उसे यहाँ भेजा है और ख़ुद उसने भी आने का भारी रिस्क लिया है। यासीन हंसा। हाँ हाँ जनाब भास्कर साहब, तुम्हारी खैरियत इसी में है कि दोबारा इस बात को भूल कर भी ज़बान पे मत लाना। शमशेर राणा आज भी वैसा ही है जैसा पाँच साल पहले था। आज भी उसके एक इशारे पर उसी तरह मौत बरसने लगती है जैसे पहले बसा करती थी। तुम इस अरसे में शायद अपनी औकात भूल गए लगते हो। बस करो, तुम उसे मुझसे ज़्यादा नहीं जानते। ये बताओ वो कब तक सोता रहेगा?
बस जागने वाला ही होगा। मैं एक बार फिर तुम्हें खबरदार किए देता हूँ, उसके सामने नाप तोल कर ही बात मुंह से निकालना। कमलकांत के लिए इतना ही सुन लेना काफ़ी था। अब वो विमल वर्मा को यकीन दिला सकता था। वो बैठने की मुद्रा में ही पंजों के बल चलता हुआ खिड़की से परे हटा और खड़ा होकर वापस जाने के लिए पेड़ों की तरफ बढ़ा। Hands up! सहसा पीछे से डिमेलो की खूंखार आवाज़ सुनकर उसने पलटना चाहा, लेकिन तभी कोई कठोर चीज़ उसकी पीठ में आ गड़ी। कमलकांत ने व्यवस्थापूर्वक हाथ ऊपर उठा दिए। मैं नहीं जानता था तुम इस कदर बेवकूफ़ हो, डिमेलो बोलना। तुम शेर की मान में आ घुसे, अब वापस नहीं जा सकोगे। इस अचानक विपत्ति ने कमलकांत के होश उड़ा दिए थे। डिमेलो, मुझे चले जाने दो, मैं तुम्हें, वो फंसी सी आवाज़ में बोला। अपनी जान के अलावा तुम्हारे पास मुझे देने के लिए अब कुछ नहीं है मैकेनिक, डिमेलो खौफनाक स्वर में बोला, और उसकी मुझे ज़रूरत नहीं। मैं तुमसे जो लेना चाहता था ले चुका हूँ। क्या? मैंने तो तुम्हें कुछ नहीं दिया। तुम्हारी वर्कशॉप को आग लगाकर मैंने अपना बदला चुका लिया है मैकेनिक, वो बोला। डिमेलो पर हाथ उठाने वाला चैन से नहीं सो सकता, उससे बड़ी भारी कीमत चुकानी पड़ती है। कमलकांत के दिमाग में गुस्से की ज़बरदस्त लहर दौड़ गई। आग तुमने लगाई थी? हाँ, क्योंकि तुमने मुझ पर हाथ उठाया था। कमलकांत के जी में आया कि वो पलट कर डिमेलो को दबोच ले और उसका गला दबा डाले, लेकिन पीठ में गड़ रही बंदूक की नाल के कारण व्यवस्थापूर्वक खड़ा रह गया। आग किसके कहने पर लगाई थी तुमने? डिमेलो जो करता है अपनी मर्जी से करता है, किसी के कहने पर नहीं। अब तुम मेरा क्या करने वाले हो? मैं तुम्हें सिर्फ अंदर ले जाऊंगा, फिर जो कुछ करना होगा वो खुद कर लेगा। कौन? शमशेर राणा। तुम्हारा उससे क्या ताल्लुक है? अभी तो कुछ नहीं है, लेकिन जल्द ही हो जाएगा। मैं उसके साथ शामिल होने का फैसला कर चुका हूँ, कहकर डिमेलो ने बंदूक से उसे आगे ठेला। अंदर चलो और कान खोल कर सुन लो, अगर ज़रा भी गड़बड़ की तो मैं दोनों गोलियां तुम्हारी पीठ में उतार दूंगा। कमलकांत लड़खड़ाता सा आगे बढ़ा। डिमेलो उसके पीठ में बंदूक गड़ाए पीछे चलता रहा। कमलकांत को गड़बड़ ना करने में ही अकलमंदी दिखाई दी। वो इमारत के प्रवेश द्वार पर पहुंचकर रुका। भास्कर! डिमेलो ने ऊंची आवाज़ में हाँक लगाई, बाहर आओ। भास्कर लगभग फ़ौरन ही दौड़ता हुआ बाहर निकला। कमलकांत पर निगाह पड़ते ही उसके चेहरे पर गहन आश्चर्य के भाव प्रकट हुए। फिर वो एकाएक बेहद परेशान नजर आने लगा। तुम तुम यहाँ क्या कर रहे हो? कमलकांत ने जवाब नहीं दिया। ये जान देने के लिए आया है। <laughs> डिमेलो हंसा। तुमने इसकी तलाशी ली है डिमेलो?
नहीं। बेवकूफ़, भास्कर बड़बड़ाया। फिर कमलकांत की जेबें थपथपाई और पिस्तौल बाहर निकाल ली। कमलकांत अब तक इस नई विपत्ति के शौक से उबर चुका था। भास्कर की हैरानी और परेशानी की वजह को वो भली भांति समझ रहा था। भास्कर को उम्मीद थी कि कमलकांत पुलिस के डर से दलदली इलाके में छुपा होगा और पुलिस की सारी सरगर्मियाँ चौथे टापू से दूर ही रहेंगी और इस तरह शमशेर राणा को सुरक्षित रूप से यहाँ निकाला जा सकता था। लेकिन कमलकांत के वापस आने का मतलब था कि किसी भी क्षण पुलिस का भी आगमन। पुलिस आगमन का सीधा सा मतलब था शमशेर राणा को यहाँ से निकालने की योजना का न सिर्फ खटाई में पड़ना बल्कि सर्वनाश होना। अंदर चलो, भास्कर ने उसे खुले दरवाजे में भीतर धकेला और फिर उसे धकेलता हुआ उसी कमरे में ले आया जहाँ रोशनी थी। वहाँ मौजूद यासीन खड़ा हो गया और उत्साहपूर्वक कमलकांत को घूरा। कौन है ये? दुनिया का सबसे बड़ा बेवकूफ़। प्रवेश द्वार बंद करने के बाद कमरे में दाखिल होते हुए डिमेलो बोला। भास्कर ने कमलकांत की पिस्तौल यासीन की ओर उछाल दी। तुम इस पर निगाह रखना, मैं जाकर देखता हूँ। फिर एकाएक चुप होकर सतर्कतापूर्वक वो कमलकांत की ओर देखने लगा। उसे क्यों परेशान करते हो? कमलकांत बोला। उसमें तो दिमाग नाम की चीज़ ही नहीं है, वो तो सिर्फ हथियारों से ही खेलना जानता है। भास्कर ने जलती आंखों से उसे घूरा, फिर आगे बढ़ा और उसके चेहरे पर घूसा जमा दिया। तुम बहुत बोलते हो, अब वक्त आ गया है कि तुम्हारी ज़बान हमेशा के लिए बंद कर दी जाए। और पलट कर कमरे से बाहर निकल गया। देखा तुमने? डिमेलो यासिन से बोला, ये आदमी कितना बड़ा बेवकूफ़ है। बको मत, यासीन ने उसे डांट लगाई, चुपचाप बैठो। डिमेलो हंसता हुआ दीवार से लगकर खड़ा हो गया। यासीन अपनी कुर्सी पर बैठ गया। भास्कर द्वारा दी गई कमलकांत की पिस्तौल उसने अपने दाएं हाथ के पास मेज़ पर रख दी और वो बड़ी दिलचस्प निगाहों से कमलकांत को देखने लगा। चंद मिनटों के बाद सीढ़ियों से नीचे आती भारी कदमों की आहट सुनाई दी। यासीन जल्दी से खड़ा हो गया। बॉस आ रहा है, वो इस ढंग से बोला मानो किसी बहुत बड़ी हस्ती के आगमन की पूर्व सूचना दे रहा था। कमलकांत और डिमेलो की गर्दन क्रेन की भांति दरवाजे की ओर घूम गई। शमशेर राणा गर्दन ताने हाथ पीठ के पीछे बांधे कमरे में दाखिल हुआ और पत्थर के बुत की भांति निश्चल खड़ा हो गया। उसका कद करीब सवा छः फुट ऊंचा था, जिस्म इकहरा था और कंधे अपेक्षाकृत ज़्यादा चौड़े। उसकी उम्र लगभग पचपन साल थी, लेकिन सर का एक भी बाल सफ़ेद नहीं हुआ था। वो क्रीम कलर का सफारी सूट और काले जूते पहना था। साधारण नए नक्श वाले उसके चेहरे में भी कोई खास बात नहीं थी। कुल मिलाकर उसका व्यक्तित्व तो साधारण था।
कमलकांत दर्जनों बार उसकी तस्वीरें देख चुका था, इसलिए उसे पहचानने में कोई दिक्कत नहीं हुई। पाँच साल पहले तक बम्बई के अपराधी जगत का बेताज बादशाह कहलाने वाले उस आदमी में उसे कोई खास बात नज़र ही नहीं आई थी। कमलकांत की निगाहें उसी पर जमी थी और जल्दी ही उसे अपनी गलती का एहसास हो गया। जो बात उसे पहले दिखाई नहीं दी थी, वो अब साफ नज़र आ रही थी। शमशेर राणा का चेहरा एकदम भावहीन था और उसकी काली आंखों में जो एक टक उसे ही देख रही थी, एक सर्द खामोशी थी, मौत की खामोशी। जब से वो कमरे में आया, उसने एक बार भी पलकें नहीं झपकाई थी। कमलकांत को अपने समूचे जिस्म में सिरहन दौड़ गई महसूस हुई। उसे लगा मानो उसके सामने जीवित प्राणी ना होकर कोई मुर्दा खड़ा था, ऐसा मुर्दा जिसके आसपास मौत की मनहूस छाया मौजूद थी। तुम पुलिस से हो? शमशेर राणा बर्फ जैसे ठंडे स्वर में इस ढंग से बोला मानो पूछ नहीं रहा था बल्कि बता रहा था। है नहीं था, भास्कर बोला। शमशेर राणा ने भास्कर की ओर गर्दन घुमाई। मुझे भी नज़र आ रहा है, अभी मेरी आंखें ठीक से काम कर रही हैं, वो बोला। भास्कर सहम कर पीछे हट गया। शमशेर राणा ने पुनः कमलकांत की ओर देखा। कमलकांत ने अपने होठों पर जबान फैलाई। हाँ, वो बोला। किस लिए? वो रिश्वतखोर था। हो, शमशेर राणा के सर्द स्वर में व्यंग्यपुट था। तो तुम भी उन्हीं बेवकूफ़ों में से हो जो ईमानदार और कर्तव्य परायणता जैसी दकियानूसी बातों से चिपके रहते हो। कमलकांत कुछ नहीं बोला। आपने ठीक पहचाना, कोने में खड़ा डिमेलो प्रशंसापूर्वक बोला। यह आदमी सचमुच निहायत बेवकूफ़ है। शमशेर राणा ने धीरे धीरे उसकी ओर गर्दन घुमाई। तुम कौन हो? मेरा नाम डिमेलो है। डिमेलो प्रसन्नतापूर्वक बोला। मैं ही इस बेवकूफ़ को पकड़कर यहाँ लाया हूँ। आगे आओ। डिमेलो इस ढंग से चलता हुआ उसके सामने आ खड़ा हुआ मानो इनाम लेना चाहता था। जो लोग मेरी इजाज़त के बगैर बोलते हैं उनका मुंह हमेशा के लिए बंद कर दिया जाता है, आइंदा ध्यान रखना। फिर उसके जिस्म में हरकत हुई और भरपूर ठोकर डिमेलो की जांघ के जोड़ पर पड़ी। डिमेलो चीखता हुआ उलट कर फर्श पर जा गिरा और दोनों हाथों से अपनी जांघों के बीच का हिस्सा दबाए पड़ा रहा। चेहरा पीड़ा से विकृत था। खामोश! शमशेर राणा का सर्द स्वर और भी ज़्यादा सर्द था। डिमेलो ने रोने में तुरंत ब्रेक लग गया और वो फर्श पर पड़ा तड़प रहा था, मानो कुछ हुआ ही नहीं था। शमशेर राणा इस अंदाज में पुनः कमलकांत से मुखातिब हुआ। तुम यहाँ किस लिए आए हो?
मैं तीन खूनों का सस्पेक्ट हूँ। उन तीन हत्याओं का सीधा संबंध तुमसे है। उनमें से दो हत्याएं तुम्हारे आदमी रहमान ने की थी, बास्को की और पीटर नामक मछुआरे की। शमशेर राणा ने भास्कर की ओर देखा। ये सच कह रहा है? हाँ, बास्को यहाँ नलिनी को ले जाने के लिए आ रहा था। शमशेर राणा के चेहरे पर पहली बार दिलचस्पी के भाव दिखाई दिए। नलिनी, तुमने ये तो नहीं बताया कि यहाँ कोई औरत भी है? भास्कर के चेहरे पर ऐसे भाव उत्पन्न हुए मानो वो कोई भयानक गलती कर बैठा है। आ, वो मेजर पिंटो की बेटी है, उसी ने हमारे यहाँ ठहरने का इंतज़ाम किया है, वो व्याकुलतापूर्वक बोला, मानो शमशेर राणा को नलिनी के बारे में सोचने नहीं देना चाहता था। रहमान ने बास्को को आते देखा और रोक लिया। फिर वो बास्को को कमलकांत की वर्कशॉप के मेजर पिंटो की बेटी देखने में कैसी है? मामूली है, भास्कर जल्दी बोला। आप रहमान के बारे में जानना चाहते हैं? अंधेरे में सभी औरतें एक जैसी नज़र आती हैं। बस औरत का जिस्म खिंचा तना और उसके कल पुर्जे टाइट होने चाहिए। खैर, तुम रहमान के बारे में बताओ। वो बास्को को किसी बहाने से वर्कशॉप के पीछे ले गया और मोटरसाइकिल की चेन को इकट्ठा करके उसने उसके चेहरे और सर को कूट डाला। इत्तेफाक से वो मछुआरा भी वहाँ आ पहुँचा था और उसने रहमान को बास्को की लाश के साथ देख लिया था। इससे रहमान को उस मछुआरे की भी जान लेनी पड़ी। रहमान बहुत बढ़िया आदमी था, उसे किसने ठिकाने लगा दिया? भास्कर ने कमलकांत की ओर इशारा किया। इसने। ये झूठ है, कमलकांत ने प्रतिवाद किया। तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था लड़के। रहमान मेरा भरोसेमंद आदमी था, वो मेरा बहुत पुराना और मनपसंद साथी था। मैंने उसकी हत्या नहीं की। भास्कर मुझसे झूठ नहीं बोल सकता। यासीन, इस लड़के को पकड़ो। यासीन ने कमलकांत के पीछे जाकर उसके दोनों हाथ पकड़ लिए तो शमशेर राणा ने फर्श पर पड़े तड़पते डिमेलो की ओर देखा। ए, तुम उठकर इधर आओ। डिमेलो बड़ी मुश्किल से उठकर खड़ा हुआ। तुम जरा इस लड़के पर हाथ चलाकर दिखाओ कि तुम में कितना दमखम है, शमशेर राणा बोला। डिमेलो के खूंखार चेहरे पर मुस्कुराहट उभरी। अपनी तरह किसी और को पीड़ित देखने के एहसास ने उसकी अपनी पीड़ा कम कर दी। उसने आगे बढ़कर कमलकांत के गाल पर थप्पड़ मारा, फिर जबड़े पर घूसा जमाया और फिर पूरा हाथ उसके समस्त चेहरे पर दे मारा। बस इतना ही जोर है तुम में, शमशेर राणा प्रोत्साहित करता हुआ बोला। इसकी कहीं से खून की एक बूंद भी नहीं निकली है। डिमेलो ने दोनों हाथों से ताबड़तोड़ घूसे बरसाने शुरू कर दिए। कमलकांत के नाक और होठों से खून बहने लगा। उसका चेहरा पीड़ा से विकृत था और वो रह रह कर कराह रहा था। उसकी टांगें कांप रही थी और घुटने मुड़े जा रहे थे। बस करो, शमशेर राणा ऐसे लहजे में बोला, मानो इस नज़ारे से ऊब चुका हो।
डिमेलो गर्व से सीना फुलाए और गर्दन ताने चलता हुआ वापस कोने में जा बैठा और बुरी तरह हाफने लगा। यासीन ने कमलकांत को एक कुर्सी में धकेल दिया। कमलकांत सर झुकाए मेज़ को दोनों हाथों से थामे हाफ रहा था। भास्कर ने कमलकांत की ओर इशारा किया, अब इसका क्या करना है? इस लड़के ने रहमान की जान नहीं ली, शमशेर राणा बोला, लेकिन इसके ज़िंदा रहने से कोई फ़ायदा भी हमें नहीं होने वाला, इसलिए इसे ऊपर पहुंचा दो। हम इस ऐसा नहीं कर सकते। क्यों? पुलिस इसे ज़ोर शोर से ढूंढ रही है और वे लोग समझते हैं कि ये दलदली इलाके में छुपा हुआ है। अगर हम इसे मार डालते हैं और इसकी लाश बरामद हो जाती है तो पुलिस की तमाम सरगर्मियाँ उस तरफ से हटकर इधर ही केंद्रित हो जाएगी। <laughs> लाश बरामद क्यों होगी? क्या खाड़ी का तमाम पानी भी इसके लिए कम है? इसे मारकर पानी में फेंक दो। कमलकांत ने सर ऊपर उठाया। तुम तुम लोग मेरी जान नहीं ले सकते। कई लोग जानते हैं मैं इस वक्त यहाँ मौजूद हूँ। इसका फैसला बाद में करेंगे, शमशेर राणा बोला। मेजर पिंटो की बेटी कहाँ है भास्कर? ऊपर की मंजिल पर, भास्कर आशंकित स्वर में बोला। वो हम लोगों को ठहरने का इंतज़ाम करने के लिए तैयार कैसे हो गई? वो वो दरअसल मेरी बीवी है। शमशेर राणा के होठों के कोरों पर पहली बार मुस्कुराहट पैदा हुई, लेकिन चेहरा भावहीन ही बना रहा। तुम्हारी बीवी? एक मामूली लड़की? उसने सर्द स्वर में संदेह का गहन पुट था। नामुमकिन। औरत के मामले में तुम्हारी पसंद मुझसे छुपी नहीं है भास्कर, तुम्हारी बीवी एक मामूली लड़की तो नहीं हो सकती। कमलकांत को याद आया शमशेर राणा के बारे में जो ढेरों बातें उसने पढ़ी और सुनी थी। उसमें से एक बात थी कि वो औरत खोर था।